चलो दोस्तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे कुबरेटिस का अगला टॉपिक और आज के वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे पॉड के बारे में ठीक है आज हम लोग समझेंगे pod है क्या, बहुत important word है दोस्तों यह pod, kubernetes के interview में सबसे पहला question pod से ही start होता है, और अगर आपको pod की definition अगर अच्छे से clear नहीं है, तो पूरे की पूरे kubernetes में आप लोग confusion में रहते हैं, तो उमीद करता हूँ कि आप सब लोग सबसे पहले pod की definitions को clear करें, pod को kubernetes में क्यों लाया, इसका क्या use case है, इसका क्या benefit है kubernetes cluster में, यह समझेंगा आज हम लोग इस वीडियो में, तो अगर आप इसे pod की definitions को समझें तो बहुत ही जल्दी आप समझ सकते हैं, मैं कोसेस करूँगा कि आपको बहुत ही short format में इसे समझा दूँ, बहुत से लोग pod की definitions को लेकर confusion में रहते हैं, लेकिन आज आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद आपको pod की definitions हो clear हो जाएग तो दोस्तों यहाँ पर pod कुछ भी नहीं है, आप Kubernetes के cluster के अंदर आप जो application चलाते हैं, वो applications container पर ही चल रही होती हैं, लेकिन उस container के उपर एक logical boundary होती है, जैसे यह container है, माल लीज़े cluster के अंदर एक container है, तो आपके Kubernetes cluster के अंदर यह container ऐसे नहीं पढ़ा रहेगा, यह container एक logical boundary के अंदर होता है, यह logical boundary है, और इस logical boundary को ही हम लोग pod कहते हैं, अब सवाल यह आता है, कि यह logical boundary को क्यों लाया गया, जब application container पर ही चलनी है, तो यह logical boundary को क्यों लेके आया गया, सवाल आता है, बहुत बढ़ा एक यह, यह सवाल भी मैं आपको clear करूंगा, उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, कि यह जो logical boundary है, इस logical boundary को हम लोग pod कहते हैं, और इस logical boundary के अदर आप चाहें तो एक single container भी रख सकते हैं, और आप चाहें तो multiple container भी रख सकते हैं, अब single container कौन से case में रखा जाता है, और multiple container कौन से case में रखा जाता है, यह सारी definition भी हम लोग clear करेंगे इस video में, अभी सिर्फ आप मोटा मोटेव इतना समझेए, pod यहाँ पर कुछ भी नहीं है, container के उपर का एक logical boundary है, बस, आप यह भी बोल सकते हो, collection of the container, क्योंकि इस logical boundary में अगर बहुत सारे container हो गए, तो आप pod को क्या बोलते हैं, collection of the container, चलिए, अब हम लोगे start करते हैं, कि इस pod के आने Kubernetes cluster में क्या benefits हैं, और अगर यह pod नहीं होता, तो क्या loss होता आपको, cluster में, Kubernetes cluster में, चलिए, फिर हम लोग इसको सुरू करते हैं, ऐसा practical format में, sorry, पहले हम लोग बात करेंगे as a diagram, फिर हम practical में देखेंगे, तो ऐसे समझेए कि यह आपको Kubernetes cluster setup आपने किया, यह आपने Kubernetes के उपर cluster setup किया, यह आपने cluster setup किया, ऐसे समझे, इस cluster के अंदर आपके पास एक node यह है, और इस cluster के अंदर आपके पास एक node यह है, और एक node यह है, यह जो node है आपके पास cluster में, यह समझ लिजे, आपका master node है, और यह जो नोड है आपका यह आपका वर्कर नोड है वर्कर नोड वन और यह है आपका वर्कर नोड टू पर्फेक्ट अब यह पूरा का पूरा आपका कोमेडिस क्लेस्टर है आपने क्लेस्टर बनाया है ठीक है चलो अब इस cluster के अंदर आप अपनी कोई application चलाना चाहते हैं और आप अपनी application microservice पे चलाना चाहते हैं बोले तो container के उपर तो अगर pod का concept नहीं होता तो क्या कर रहे होते हैं अगर pod का concept आपके पास नहीं होता तो आप Kubernetes cluster के अंदर क्या करते हैं docker container run hyphen hyphen name आपने बोले db hyphen server आपने image ले लिया mysql तो क्या होता यह यह command क्या करती worker1 worker2 आपने ऐसा समझे कि आपने worker2 पे एक container बना दिया इस container के अंदर mysql नाम की image आ जाती और इस पर database चल रहा है और इस container को एक IP assign हो जाता यह जो मैं बता रहा हूँ उस case में बता रहा हूँ अगर pod नहीं होता तो pod is a concept इसको एक IP मिल जाती यह क्लिर अब आप दूसरी command चलाते docker container run-name इस बार आपने name बोला web server और आपने बोला wordpress तो अब आपने यह वाली command wordpress जो आपने deployment कर रहे हो उसका container आपने चीक है यह चलो अब आप कर यह wordpress है और यह mysql है अब मैं चाहता हूँ कि wordpress के साथ इस mysql container को bind करना चाहता हूँ राइट integrations करना चाहता हूँ तब तो यह मेरा पूरा को पूरा wordpress ready होगा तो यह wordpress container पर यह database bind करना चाहता तो मैं जी क्या करना पड़ता कि mysql container की IP लेता और यहां पर bind कर देता clear लेकिन यहां पर problems आपके सामने काती problems का बाती माल लिजी अगर mysql container जो चल रहा है इसको कुछ हो जाए तो इसको अगर कुछ हो जाए तो माल ली जी यह कुछ हो गया डैमेज हो गया तो क्या यह automatic recreate होगा अगर हम इस scenario में रख कर देखें तो नहीं होगा यह recreate हां अगर आप docker song technologies को implement कर रहे हो तो हो जाता लेकिन हमने docker song तो नहीं लिया ना हम तो kubernetes से यूज कर रहे हैं तो kubernetes के case में अगर pod नहीं होता और आप इस तरीके से cluster पे एक container यहां बनाते एक container यहां और कलको mysql container को कुछ हो जाता तो mysql container क्या recreate होता automatic सवाल आता है नहीं यह फिर माल लिजे कि आप नहीं जाके उसको recreate कर दिया तो आप नहीं जब उसे जाके recreate किया तो क्या यह ip यह same ip mysql container को मिलेगी जो नया recreate आपने क्या सवाल आता है नहीं तो different ip मिलेगी इसका मतलब फिर से आपको wordpress पर जाके नहीं नया mysql ip को bind करना पड़ेगा तो कितना complexity है आपने clear तो अब pod के आने का pod अगर आ गया तो क्या benefit हुआ तो देखिए pod के आने का benefit समझाता हूं इसको हम लोग skip कर देते हैं तो Kubernetes cluster के case में क्या होता है की हम Kubernetes administrator जो होता हूं कभी Kubernetes cluster पर आकर एक single container नहीं बनाता, ओं कभी docker container run command से container को में बनाता, Kubernetes के case में तो Kubernetes administrator जो होता हो। Kubernetes cluster के case में क्या कर रहा होता है, ओ यहां पर command use कर रहा होता है, kubectl, क्या use कर रहाता है, kubectl, run, name यहां पर दे दिया हो से जिसे, db-server, hyphen-image उसने यहां पर pass कर दिया mysql, तो Kubernetes का administrator हो यह command चलाएगा, तो अब जब यह command चलाएगा तो अब क्या होता है कि सबसे पहले node में आकर एक pod बनेगा क्या बनेगा pod सबसे पहले एक pod बनता है यह यह एक pod बन गया बहुत important चीज बतारों दोस्तों यह मैं यहाँ पर आया और एक क्या बन गया pod बन गया यह ठीक है यह लिख देता हूँ मैं pod ठीक है अब जैसे ही pod बना तो pod को एक IP assign हो जाती है किसको pod को एक IP assign हो गई मालों यह IP assign हो गई अब उसके बाद pod के अंदर एक कंटेनर बनेगा पॉड के अंदर एक कंटेनर बनेगा उस कंटेनर का जो क्या होगा और उस कंटेनर के अंदर जो image deploy होगी ओ इमेज होगी पॉस्त नाम की एक image रिख इस पॉस्त नामी एक image deploy हो जाएगी इस कंटेनर के अंदर अब यह पॉस्त नामी इमेज कंटेनर जो पॉड के अंदर create हुआ है यह POS नामी कंटेनर क्या करता है इस POD की IP और POD का एक Namespace बोलता एक XYZ नाम का एक Namespace और IP अपने पास स्टोर कर लेता है देन उसके बाद आपके POD के अंदर एक कंटेनर बनेगा और उस कंटेनर पे अब आपकी एक MySQL इमेज डिपलॉय होगी ध्यान से समझ लीजे जब भी आप कोई POD बनाते हैं तो POD के अंदर आपकी इमेज को डिपलॉय करने के लिए एक कंटेनर तो बनता ही बनता है लेकिन एक POS नामी कंटेनर अपने आप बनती है एक कंटेनर बनेगा जिसमें POS नामी इमेज डिपलॉय होगी और यह POS नामी कंटेनर क्या कर रहा होता है इस POD की IP और एक नेम स्पेस अपने पास स्टोर करके रखता है और जब यह कंटेनर बना और इसके अंदर जब MySQL इंस्टॉल हो गया तो अब यह POS नामी कंटेनर क्या करता है कि उस MySQL को भी अपने नेम स्पेस में एड़ गर लेता है क्लियर द्यान से समझना मेरी बात को इसी तरीके से अब ये पॉस नामी कंटेनर क्या करता है कि मालनी जी इस pod के अंदर आप और भी कंटेनर बनाते हैं जैसे pod के अंदर आप number of container बना रहे हैं तो उन सब number of container को अपने name space में add कर लेगा और इस pod के अंदर जितने भी container होगे सब की IP एक ही होती है ये pod तो इस pod के अंदर अगर 10 container है तो 10 container की IP यह होगी राइट किसकी वाज़से पॉस नामी container की वाज़से क्योंकि वो 10 के 10 container को अपने name space पे आड़ कर लेता है राइट तो interview में ये भी पूछा जाता कि जब हमें pod बनाते हैं तो पॉड के अंदर by default कितने container बनते हैं तो जब आप पॉड बनाते हैं जैसे आपने कमांड मारा kubectl run db server hyphen image is called to mysql तो आपकी पॉड एक पॉड बनेगा पॉड के अंदर एक container बनाएगा उसके अंदर पॉड के अंदर दो container बनेगे एक तो आपके लिए और एक by default पॉड के लिए उसके बाद आप फर्दर जितने बताना बता दीचे ठीक है अब इसका benefit देखिए क्या हुआ तो mysql जो container है इस container को कोई भी आईपी असाइन नहीं होती है आईपी पॉड को असाइन होगी किसको आईपी असाइन होगी पॉड को यह देखिए इसी तरीके से अब benefit क्या देखिए benefit यह है कि कल को यह पॉड के अंदर जो mysql container है यह container को कल को कुछ भी हो जाए तो container automatic recreate हो जाएगा automatic किसकी वैसे क्यों क्यों पॉड के अंदर है अगर पॉड के अंदर नहीं होता तो री क्रिट नहीं होता ठीक है और एक चीज़ बताता है इसी तरीके से माल लिजे आपने एक और different command मारी यहाँ पर आपने command चलाया kubectl run इस वार आपने वोड़ा web-server-image is called to wordpress ठीक है तो अब क्या हुआ इस वाले worker node में अब एक pod create हुआ ठीक है यहाँ पर एक pod अप create हुआ यह लो यह एक pod create हो गया आपका इस pod को भी एक IP assign हो गई यह लो 1.3 और इस pod के अंदर भी एक पॉस एक container बना जिसके अंदर पॉस नाम image आ गया ठीक है यह पॉस तो बनना ही बनना है दोस्तों ठीक है उसके बाद यह भी एक name is space create क्या माल लिजए yzx और फिर इसके अंदर एक container बना और उस container के अंदर आपका wordpress reply हो गया क्या reply हो गया wordpress मैं आप लिख देता हूं यह लिजे तो अब wordpress इस पर चल रहा है इस पर इस container पर wordpress चल रहा है लेकिन इस container की के पास कोई IP नहीं है यह container इस pod की IP को इस्तमाल करता है ठीक है अब देखिए main benefit क्या होता है pod का अब देखिए आपका यह container है जिसमें mysql चल रहा है इस container पर आपका wordpress चल रहा है ठीक है तो अब इस wordpress के साथ mysql को bind करना है तो आप bind कैसे करेंगे इस mysql container की तो कोई IP है नहीं अभी wordpress की भी कोई IP नहीं है तो यह लोग binding होंगे pod की IP के साथ तो अगर हम इस wordpress पे mysql को bind करेंगे तो pod की IP से binding की जाएगी तो pod की IP से binding करने का क्या benefit है देखिए pod की IP से binding करने का benefit यह है कि कल को मालीजी mysql container को कुछ होता है तो रीक्रेट होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा binding तो इससे है लेकिन अगर आप से container के case में देखें तो मालीजी आपका container को कुछ होता था आप उसे रीक्रेट करते थे नहीं IP आती थी तो आपको दुबारा binding करने ही पड़ती थी बड़ यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा यह benefit है दोस्तो pod का क्योंकि अगर आपका container pod के अंदर है तो फिर pod की responsibility रहती है कि उसे 24-7 life रखना उसकी redundancy बना के रखना पॉड की responsibility हो जाती है फिर इसलिए यहाँ पर पॉड का concept लाया गया है अब इसी तरीके से एक चीज में आपको और clear करता हूँ उमीद करता हूँ कि यह जो examples मैंने अभी दिये हैं यह आप लोगों को clear हो गया होगा अब थोड़ा सा और समझाता हूँ अब कई लोगों के दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि ठीक है पॉड के अंदर अगर एक container है तो container की redundancy मिल रही है container को कुछ होता है तो वापस से recreate हो जाता है बहुत बढ़ी है बात लेकिन अगर पॉड को कुछ हो गया तो क्या होगा तब तो गया अगर पॉड को कुछ हो गया तो फिर आपका गया सब कुछ बिल्कुल गया तो अगर आप pod की redundancy चाहते हैं तो फिर उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है कि pod के उपर आपको एक deployment बनाना पड़ता है क्या बनाना पड़ता है? deployment अगर आप pod की redundancy चाहते हैं तो container की redundancy तो मिल गई pod ने दे दी लेकिन pod अगर delete हो गया तो ओ कैसे recruit होगा यह लेजिए deployment ठीक है तो यह deployment बन गया यह deployment बन गया तो अब जब deployment बन गया तो अब deployment क्या करेगा deployment अपने अंदर की pod की redundancy बना कर रखता है तो deployment के अंदर का अगर pod को कुछ होता है तो दुवारा से वो recreate हो जाएगा अगेन recreate हो जाएगा यह pod अपने अप recreate हो जाएगा तो अब यहाँ पर एक और सवाल उठके आ जाता है कि माल लेजिए यह pod अभी जो चल रहा है उसकी IP यह है 10.10.1.3 और यह जो pod चल रहा है इसकी IP है 10.10.1.2 अब यह WordPress का pod हो गया यह MySQL का pod हो गया इन दोनों की binding इन दोनों IP से की गई है अब हमने यह बात बोली कि अगर इस pod को कुछ हो जाए तो वापस से recreate हो जाएगा उसकी IP यह नहीं होगी यह pod डिलीट हो जाए उसकी IP यह नहीं होगी तो अब आप लोगों के सामने एक और problem statement आ चुकी है कि अगर ठीक deployment pod की monitoring कर रहा है लेकिन अगर pod को कुछ हुआ तो pod हटा और नया pod आया recreate हुआ data वेगरा सब कुछ रहेगा लेकिन IP चेंज हो गई तो क्या इसका मतलब दुबारा wordpress pod wordpress pod के साथ दुबारा binding करनी पड़ेगी नई IP आईगी तो बिलकुल करनी पड़ेगी तो फिर से solutions भी kubernetes ने दिया है वो भी automation के तौर पर उसका solution यह है कि आप अपने deployment के उपर एक service बनाएं तो आप अपने deployment के उपर क्या करें एक service बनाएं यह service बनाएं और जब आप deployment की service बनाते हैं तो service के तीन टाइप होते हैं वो मैं आप लिख देता हूं हलाकि service का अलग topic हम discuss करेंगे लेकिन अभी मैं यह चीजे बता रहा हूं जिससे आपको एक picture set हो जाए kubernetes cluster का तो service के तीन टाइप होते है एक होता है cluster IP एक second होता है आपका node port और थर्ड होता है आपका load balancer तो हमने क्या किया deployment के ऊपर एक service बनाया deployment के ऊपर हमने क्या किया एक service बनाया तो जैसे हमने उस deployment की एक service बनाते हैं और service का type अगर हम cluster IP यूज करते हैं तो क्या होगा इस service को एक IP assign हो जाएगी मालो इस service को एक IP assign हो गई है और IP कुण सी assign होती है हम अपने cluster के अंदर cluster IP की range define करते हैं उनी में से एक IP मिल जाती है यह सारी चीजे practical करेंगे तो ज्यादा clear होगा अभी as a objective theory के format में समझी है आप लोपस तो इसकी भी हमने एक service बनाई तो इसकी भी एक service IP assign हो जाती है यह लिजे तो अब क्या हुआ इस deployment की एक service यह बन गई इस deployment की एक service यह बन गई तो अब क्या होगा कि यह वाला pod अगर इस वाले pod से बात करना चाहता है तो यह pod अपनी अपनी IP से बात नहीं करेंगे यह wordpress pod यह database pod जब wordpress pod के साथ database pod को bind करना होगा तो यह database pod की IP को bind नहीं करेंगे क्योंकि कल कोई database pod को कुछ होता है तो दुवारा नया pod अगर recreate होके आता है तो उसकी IP तो change होगी तो हम लोग क्या करते है service IP से एक दूसरे से बात करते हैं तो अगर मुझे इस wordpress pod को wordpress pod में इस database pod को bind करना है तो मैं यह database pod की IP नहीं यूज करूँगा मैं database pod के उपर जो deployment है deployment के उपर जो service को यूज करूँगा binding करने के लिए तो अगर यह service IP मैं यूज करता हूँ यहां पर binding करने के लिए तो इससे benefit क्या होता है इससे benefit यह है कि कल को अगर यह pod delete हो जाता हो और नया pod आता है तो नया pod की अगर नई IP आती है तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा यह service IP उसको अपने आप add कर लेगा, उसका end point अपने आप बना लेगा, क्योंकि यह service IP अभी इस IP के साथ end point बना के रखा है, ठीक है ना, तो अगर यह pod delete हुआ और नया pod बना, तो यह service IP अब उस नय pod की IP के साथ binding हो जाएगा, और मेरा wordpress इस service IP से mapped है, तो यहाँ पर traffic का flow फिक क्या बन जाता है, अगर यह WordPress को इस database pod की पास जाना, तो traffic का flow ऐसे हो जाता है, यह traffic आती है, यह service IP पे जाएगी, और यह service IP, spot IP के साथ mapped रहता है, इस तरीके से, तो हम लोग फिर हम लोग यहाँ पर क्या करते है, service यूज़ कर रहे होते हैं, तो सारा न सारा कुछ automation हो गया है, यहाँ पर देखें आप, actual में आपका जो applications है, वो तो चल रहा है, container पर ही, लेकिन वो container के उपर एक logical boundary है, pod, जो pod उस container की redundancy को manage कर रहा है, कल को container को कुछ होता है, तो वापस से recruit हो जाता है, क्योंकि pod के अंदर है, pod को कुछ होता है, तो pod वापस से recruit हो सर्विस हो गई, क्योंकि pod अगर recruit होता है, तो नई IP आती ही, तो binding ना करना पड़े, तो communication channel के सर्विस हो गई, तो उमीद करता हूं, यह terms आपको समझ में आया होगा, लेकिन जब आप इस service को बनाएंगे, तो यहाँ पर आपको cluster IP रखना पड़ेगा, अब यहाँ पर देख topic हम अलग-अलग discuss करेंगे, cluster IP पे अलग वीडियो बनेंगे, note port पे अलग वीडियो बनेंगे, load balancer पे अलग वीडियो बनेंगे, with the practical, तो वहाँ पर भी हम इसको एक deep and die explain करेंगे जाकर, लेकिन अभी सिर्फ मैं आपको यह picture समझाने की कोसिस कर रहा हूं, कि आपको Kubernetes cluster का picture wind म set हो जाए, तो मिल्स करता हूं, यह service आपको समझ में आ गई होगी, यह service का जो type है, हमने यहाँ पर cluster IP अभी use किया, अब node put कभी use करेंगे, और load balancer कभी use करेंगे, यह भी मैं आभी आपको 2-2 minute समझा देता हूं, तो इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पर space लेता हूं, देखिए, आप जैसे यह worker node है, तो इस worker node की भी एक IP होगी, आपने दिया होगा ना, माल लिजए IPA 192, इसकी भी एक IP है माल लिजए, यह है, अब सवाल यह आता है, कि इस pod के अंदर यह container है, इसके अंदर वर्डप्रेस चल रहा है, अब वर्डप्रेस चल रहा है, अब इस वर्डप्रेस को अगर मैं cluster के किसी भी node से access करना चाहूं, तो बिल्कुल मैं service IP को, service की IP को hit करके access कर सकता हूं, definitely, अगर मैं master node में बैट कर, इस वर्डप्रेस को access करना चाहूं, तो मैं यहाँ से बैट कर, इस service IP को hit करूंगा, तो मुझे response देदेगा, बराबर, लेकिन अब सवाल आता है कि मैं तो बाहर बैठा हुआ हूँ, मैं तो internet में बैठा हुआ हूँ, यह internet है माल लीजी, यह internet है, ठीक है, और यह मैं बैठा हुआ हूँ, यह मेरा system बैठा हुआ हूँ, और वाई साब मैं चाहता हूँ क्यार इस cluster के अंदर जो wordpress चल रहा है इसको मैं access करना चाहता हूँ तो कैसे करूँगा क्या मैं अपने system से बैट कर इस service IP को hit करूँगा तो मुझे response करेगा नई क्योंकि यह service IP है यह internal cluster का internal IP है वर्चोल IP है यह response नहीं करेगा यह service की जो IP है यह internal cluster के किसी भी note से बैठ कर communication करने के लिए बाहर से नहीं आ सकते हैं तो अगर मैं बाहर से बैठ कर इस spot तक जाना चाहता हूं इस पर अप्लिकेशन चल रही है तो आपको क्या करना पड़ता है इस deployment की जो आपने service बनाई है इस लेकिन service का type cluster IP यूज किया आपने तो अगर आप बाहर से बैठ कर किसी को इस spot पर चलने में लिए अप्लिकेशन पर अक्सेस देना चाहते हैं तो इस deployment का service बनाई है लेकिन service का type node port रखिए तो अगर आपने service बनाया और service का type node port रखा तो अब क्या होता है अब क्या होगा कि यह node की जो IP है तो इस node की IP के साथ एक port expose हो जाता है और यह cluster की जो IP यह आपके node की जो IP है और यह port इस deployment के साथ bind हो जाएगा अब क्लियर इसके साथ ऐससे deployment के साथ बाइंड हो जाएगा सेम चीज यहां पर भी होगी यह लिजिए सेम पोर्ट बाइंड हो जाएगा यहां पर इसके साथ हलाकि यह एक अलग deployment है यह अलग deployment है तो अगर मैं इस deployment की service बना रहा हूं और service का type node port रखा हो तो इस deployment के लिए होगा इसके लिए नहीं होगा यह बाध्यान रखना वह मैं समझाने के लिए आपको साइड में पता दिया था तो अब क्या होगा कि अगर मैं deployment की service बनाता हूं service का type node port रखता हूं तो यह deployment जिस भी node में होगा उस node की IP के साथ एक port mapped हो जाएगा इस deployment के साथ तो फिर मैं बाहर से बैट कर इस node की IP को हिट मारूंगा इस port पे तो अब यह background में मुझे इस port तक लेके चली जाएगी अब एक चीज और एक informatic आपको बता देता हूं जब आप deployment का service बनाते हैं और service का type अगर आपने cluster IP रखा तो फिर यह internal वाली IP मिल जाती है लेकिन अगर आपने deployment का एक service बनाते हो service का type अगर आप node port रखते हैं तो node port में क्या होता है कि node के साथ एक port mapping, port assign तो हो जाता है लेकिन साथ में cluster IP भी मिल जाती है साथ में cluster IP भी आपको मिलेगी दो-दो चीज हो जाएगी फिर अगर आप node port करते हैं तो cluster IP भी मिलेगी उस deployment को और एक node port भी मिलेगा ऐस तक क्यों होता है मैं आपको समझाता है cluster IP इसलिए मिलती है क्योंकि अगर माल लीजे cluster IP नहीं मिले ये वाली IP तो आपका ये node की IP और ये port directly क्या होगा आपके deployment के साथ mapped हो गया तो अगर मैं बाहर से वेट के इसको हिट करता हूं तो ये क्या करेगा मुझे deployment के साइड और ये deployment इस port पे मुझे लेके चला जाएगा क्लियर लेकिन Kubernetes के अंदर एक और features available है वो features क्या है कि हम ऐसा भी बता सकते हैं कि ये जो pod है इस pod की number of replications आ जाए मतलब हम ऐसा बता सकते हैं आपर autoscaling define करके कि अगर इस pod पे load बड़े तो इसकी number of copy आ जाए pod की number of copy तो मालीजे अगर pod की number of copy आ गई मालीजे यहाँ पर pod की number of copy आ गई ये ये तीन copy आ गई एक ये हो गया दो ये हो गया तीन हो गया तो बाहर से अगर बंदा इस नोड की IP और इस pod को हिट करता है तो इस deployment के पास जाता है अब deployment इस वाले pod को बेजेगा या इस वाले को बेजेगा किस वाले को बेजेगा तो इसी लिए जब भी आप किसी deployment की service बनाते हैं service का type अगर आप node port रखते हैं तो साथ में cluster IP भी assign होती है तो इसमें क्या होता है cluster IP अगर assign हुई तो मैं बाहर से बैठ कर इसको हिट करूंगा इस node की IP के इस port को हिट मारूंगा तो डारेक्ट ये deployment तक नहीं जाएगा यह क्या करेगा service पे जाएगा cluster IP पे जाएगा इस cluster IP पे जाएगा मैं लिख देता हूँ यह आपर यह cluster IP है और यह cluster IP क्या होगा इस वाले pod यह cluster IP जो है यह cluster IP इस वाले pod की IP के साथ mapped होगा और कल को अगर हमने auto scaling define कर रखी है कि load के बढ़ने से pod की auto scaling हो जाए number of pod आ जाए तो अगर number of pod आते भी हैं तो number of pod की हर pod की अपनी अपनी IP होगी तो यह cluster IP क्या करेगा इस pod की आइप को भी अपने साथ add कर लेगा और इस पॉड़ की IP को भी अपने साथ add कर लेगा तो मैं बाहर से बन्दा हींट मारेगा इसको ये जाएगा cluster IP पर cluster IP देगए अच्छा मेरे against तीन pods है तो एक request एक pod को देगा, दूसरी request दूसरे pod को देगा, तीसरी request तीसरे pod को देगा और उस pod के अंदर container होंगे, उस container में आपका WordPress चल रहा होगा तो ये चीजे बहुत important हैं जो मैंने आपको बता है, हलाकि ये चीजे हम लोग जब note put का dedicate lab करेंगे तो वहाँ पर भी cover करेंगे, लेकिन ये मैं मोटा motive आपको समझा के चल रहा हूँ, जिससे आपको एक्सेस करेगा इस pod पर चलने वाले application को तो उसे नहीं ये port लगाना पड़ेगा, ये port उसे बार बार लगाना पड़ेगा load balancer लगा लें, ठीक है तो जब आप लोग load balancer लगाएंगे तो load balancer की एक IP आ जाईगी, माल लीजे आपने load balancer लगाया उसकी IP ये आ गई, ये लीजे ठीक है, और आपको क्या करना है, कि load balancer के end point में ये IP और ये port एड़ कर लीजे, और customer को बोलिए कि भाई तो इस load balancer की IP को इडमाल ये क्या करेगा, इधर traffic forward कर देगा इस node की IP के इस port पे और traffic जली जाएगी, लेकिन यहाँ पर जो load balancer होगा, ये आपका अपना load balancer है, यहाँ पर kubernetes का अपना कोई load balancer नहीं है, इस case में, लेकिन पहले kubernetes आपको अपना खुद का load balancer की service नहीं देता था, तो आपको इस तरीके से काम करना पड़ता था, क्योंकि आपके customer port थोड़ी लगा कर आएंगे, एक चीज़ और बता देता हूँ, फिर आप लोग क्या करते हैं, कि ये load balancer की IP को आप अपने DNS में point कर लेते, तो आपका customer बाहर name को hit करता है, और name resolve करेगा इस load balancer की IP के site, और ये इस के site bind इधर आठेगी, लेकिन अभी अभी कुछ 6-7 मेना पहले, kubernetes वालों ने अपना खुद का भी load balancer प्रोवाइड कर दिया है, तो खुद का भी एक load balancer उन्हें प्रोवाइड किया है, तो उसके लिए उन्होंने deployment की जब आप service बनाते हैं, तो उसका type उन्होंने बोला है load balancer र रखते हैं, और अगर आपने cluster के अंदर कोई internal load balancer चला रखा है, जो metal lb इन्होंने अभी प्रोवाइड किया है, अगर वो आपने setup कर रखा है, तो क्या होगा आपके cluster के अंदर ही, जब आप cluster के अंदर एक load balancer आप set करते हैं, तो उसके अंदर एक public IP की range आप देते हैं, तो क्या होगा, कि एक load balancer create हो जाएगा cluster के अंदर, right, cluster के अंदर एक आपका load balancer create हो जाएगा, और उस load balancer के एक IP मिल जाएगी, जो भी आपने range ती है, माल लिजे ये मिल गई, कब हुआ ऐसा, जब आपने deployment की service बनाई हो, service का type load balancer रखा, और ये load balancer आपका cluster के अंदर ही होगा, ये वो बाहर वाला load balancer नहीं है, तो ऐसा तब होता है, जब आपने deployment की service बनाई हो, service का type load balancer रखा, तो एक चीज़ और बता देता हो, अगर आपने deployment की service बनाई हो, service का type अगर आप load balancer रखते हो, तो फिर तीनों चीज़े create हो जाती है, node port भी create हो जाता है, cluster IP भी create हो जाता है और load balancer भी create हो जाता है, तीनों चीज़ create हो जाती है, क्योंकि बाहर से बंदा इसको hit करेगा, ये node की, इस IP को, इस port को hit करेगा, और ये service को देगा, और service लेके जाएगा pod तक, और ये load balancer जो है, आपके cluster के अंदर internal है, जो खुद एक pod में चल रहा है, ये किस scenario में होता है, जब आप on-premises setup लगा रहा है, on-premises, bare metal में आप कर रहा है, लेकिन अगर आप Kubernetes का platform as a service का इस्तमाल करते हैं, जैसे Azure cloud, Google cloud, AWS cloud, तो वहां पर अगर आपने deployment की service बनाई, और service का type अगर आप load balancer रखते हैं, तो फिर उस case में ये load balancer आपके cluster के अंदर किसी pod में create नहीं होता, वो cloud provider का load balancer provision हो जाता है, जैसे AWS का load balancer provision हो जाएगा, और उस load balancer में आपके इस node का IP bind हो जाएगा, Azure का load balancer provision हो जाएगा, Google cloud का load balancer provision हो जाएगा, तो ये benefit है, ये service का benefit है, जो मैंने अभी आपको बताया, cluster IP, node port और load balancer, हलाकि जिने भी इस service में, जो cluster IP, node port और load balancer में अगर कुछ doubt होगा, तो कोई परिशानी की बात नहीं है, आगे जब हम इसकी dedicate topic के video बनाएंगे, तो वहाँ पर cover कर देंगे, अभी सिर्फ मैं pod की definition को समझाने के लिए इन terms को use किया बस, तो उमीद करता हूँ कि आपको बहुत हद तक समझ में आ गया होगा, clear, इसी तरीकी से थोड़ा सा और समझते है pod, तो ये चीज़ तो आप लोग समझ गए, pod का एक traffic का flow और क्या benefit है, अब अगली चीज़ बताता मैं आपको, pod के अंदर हम लोग multiple container भी रखते हैं, किस case में रखते हैं मैं आपको बताता हूँ, जैसे माल लीजिए, ये मैंने एक pod बनाया, एक pod मैंने ये बनाया, इस pod में मैंने जो container रखा उस पर web रख लिया, और इस pod में अगर कोई container रखा तो मैंने database रख लिया, ठीक है मैंने map कर दिया, बहुत बड़ी है, अब देखिए, हुआ क्या, आपके entire the cluster पे, एक pod eip reserve कर लिया, और एक pod eip reserve कर लिया, right, मैं कहता हूँ, जब आपको pod में ये facility मिलती है, कि एक pod के अंदर number of container आप रख सकते हैं, एक pod के अंदर आप number of container रख सकते हैं, तो फिर, आप अलग-अलग क्यों कर रहे हैं, अलग-अलग करने से क्या होता है, एक ip को reserve होगा, एक ip को reserve होगा, दूसरा, एक और problem statement बता देता हूँ, मालने जाए, ये वाला pod इस node में चला गया, ये वाला pod इस node में चला गया, ये web pod ह गया, ये database pod हो गया, अब बाहर से कोई बंदा आता है, तो wordpress पर आता है, wordpress pod यहां पर रखा हुआ है, database pod यहां पर रखा हुआ है, अब database pod के साब यह connection बनाता है, तो देखिए latency का फर्क पड़ेगा यहां पर, क्योंकि ये अलग node है, ये अलग node है, थोड़ा बहुत तो pod में multi container की functionality मिलती है, तो क्यों ना आप इस तरीके से काम करें, एक ही pod आप बना लिजे, एक ही pod आप बनाईए, उस pod के अंदर आप एक container बनाईए, जिसमें आप अपना wordpress रखिए, और इसी pod के अंदर आप एक container बनाईए, जिसमें आप mysql रखिए, ये लेजे, इसमें आ local host, एक चीज़ और बता देता हूँ pod के बारे में, pod को हम लोग itself एक local host की तरह trade करते हैं, pod को हम लोग itself एक local host समझ के चलते हैं, कैसे मैं आपको समझाता हूँ, अब देखिए, माल लिजे आपके पास ये एक computer है, ठीक है ना, ये computer है, अब ये computer है, इसका एक interface card है, इसकी एक IP है माल लिजे, ये IP है, ठीक है, तो आप इस एक computer को क्या बोलते हैं, ये local host है, यही बोलते हैं, अब आप इस computer के अंदर क्या करते हैं, इस computer के अंदर माल लिजे, आपने एक web चला लिया, application चला लिया, और database चला लिया, तो आप तीनों को आपस में, इसी IP से चला सकते हैं, लोक बेक IP से, चल जाएगी न, इसी तरीके से, ये जो pod है, इटसल्फ एक local host की तरह है, इस pod के अंदर, pod की IP एक ही है, pod की IP ही है, लेकिन pod के अंदर दो container है, एक WordPress और एक MySQL, ये container अपना अलग library यूज़ कर रहा है, ये अपना अलग library यूज़ कर रहा है, clear, तो ऐसा करने से benefit क्या है, ऐसा करने से benefit क्या है, कि पूरे pod के अंदर एक container ये, container ये, इस pod को एक ही IP मिली, मतलब आपने अपनी IP को waste नहीं किया, पहले वाले case में इस pod को एक IP मिल गए, इस pod को एक IP मिल गए, दो IP आप दे दिए, लेकिन यहाँ पर देखो क्या, एक ही IP इसी के अंदर WordPress और इसी के अंदर MySQL, और एक benefit बजा देता हूँ, अगर कोई बंदा WordPress से connect करता है, तो WordPress से अगर और pod के उपर अपने deployment बनाया, तो pod की redundancy ही है, pod के अंदर माल लीजे कोई भी container को कुछ होता है, तो दुबारा से नहीं, pod recreate हो जाएगा same data के साथ, clear, तो इस सरीके से industry के अंदर, हम लोग pod के अंदर multi container की functionality मिल रही है, तो हम लोग उसे utilize करते हैं, waste नहीं करते है, लेकिन कभी किसी scenario में आपको ऐसा भी मिलेगा, कि नहीं भाई साब, हमें एक pod के अंदर, एक container रखना है, उसमें WordPress चलाना है, और दूसरे pod के अंदर MySQL रखना है, दूसरे pod के अंदर एक container बनाना, उसके अंदर MySQL चलाना है, हमें अलग अलग ही चलाना है, ऐसा कप करना पड़ता है, लेकिन एक better utilization के लिए आप चाहें, तो एक pod के अंदर multi container functionality को use करते हैं, मैंने आपको बता है, आई-पी भी safe हो जाएगा और latency का भी low हो जाएगी आप, ठीक है, तो इसी तरीके से देखिए, यूज किया जाता है, और एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, इस तरीके से देखिए, पूरा का पूरा automation आपका बन गया, पूरा का पूरा automation बाहर से बंदा है, इसको hit मारा है, ये इस node पे गया, इस node से, इस pod पे गया जला गया, pod ने, के अंदर एक container, container पे application चल रही है, अब container पे भी load नहीं हो, container पे जो data आएगा, और data कहाँ पे होगा, तो उसके लिए company क्या करती है, एक network volume ले ले लेती है, ये company का network volume है, माल लीजिए, network storage है, तो ये company का network storage है, और company क्या करेगी, इस pod में, इस network storage को map कर लेगी, bind कर लेगी, तो कोई भी data generate होता है, वो इस storage में आ जाएगा, अब company बोलती है, इस pod पे अगर load बड़े तो क्या करना है, तो company बोला कि pod की replication कर लो, तो अगर pod की replication आ गई, जैसे pod की replication आ गई, ठीक है न, तो ये pod भी live हो गया, अब ये storage, ये pod भी share कर रहे होंगे, ये लेजे, तो पूरा का पूरा light width चल रहा है, जो data आ भी रहा है, वो भी backend में network storage जा रहा है, इस तरीके से पूरा कूरा cluster setup किया जा जाता है, और उम्मीद करता हूं कि pod की definitions आपको बहुत हद तक clear हो गई, होगी, ठीक है दोस्तों, अब एक चीज़ और मैं आपको clear कर देता हूं, देखिए क्या होता है, कि एक pod के अंदर, ठीक है न, एक pod के अंदर आप number of containers रख रहे हैं, ठीक है न, अब कई बार कई लोग बोलते हैं कि यह एक pod के अंदर आप number of container क्यों रख रहे हैं, तो हम answer देते हैं कि एक pod के अंदर हमने थीन container इसलिए रखा, क्योंकि एक container में हम web चलाएंगे, और एक container में हम application चलाएंगे, और एक container में हम database चलाएंगे, लेकिन अब कई लोग आपके सामने ऐसे भी statement रखेंग कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, मैं एक custom image बनाऊं, एक docker file लिखूं, एक docker file लिखूं, उस docker file में मैं तीन task बता दूं, web, application, database और उसको build कर दूं, तो एक complete image बन गए, और एक pod के अंदर एक ही container बनाऊं, और उस container के अंदर मैं यह image को deploy कर दूं, तो उसी container के अंदर web भी चल रहा application भी चल रहा, database भी चल रहा, ऐसा भी तो हो सकता है, तो बिलकुल हो सकता है, लेकिन अगर आप ऐसा use करते हैं, तो फिर आप container based, virtualization बोले तो, बोले तो microservices की functionality के against चले गया, क्योंकि microservices में यह कहा जाता है, कि एक-एक service को अलग-अलग container पे रखना है, एक-एक service, हर एक container पे रख देंगे, तो library share हो रही है, अगर अब देखे तो, इसलिए आप कर चो सकते हैं, लेकिन फिर आप microservice के against जाके काप कर रहा है, तो इसलिए अगर आप से कोई ऐसा statement बोलता है, तो आप उसे यह समझा सकते हैं, कि भाई, इसलिए हम लोग एक pod के अंदर number of container बनाते है कि इस web की library अलग हो, app की library अलग हो, और database की library अलग हो, लेकिन हैं सीनों एक ही pod के अंदर, तो उमीद करता हूं दोस्तों, यह pod आपको समझ में आया गया होगा, मोटा मोटे एक सब्द में बोलें, तो pod collection of the container, मोटा मोटे, pod क्या है, collection of the container, इतनी definitions जो मैंने आपको दिया, उम और भी होता, अभी हम लोग जब pod की lab करेंगे, तो सारा कुछ clear हो जाएगा, deployment बनाएंगे, तो clear हो जाएगा, service बनाएंगे, तो सब कुछ clear हो जाएगा, service के cluster IP, cluster IP देखेंगे, note port देखेंगे, load values, सारा हम practical के format में देखेंगे, लेकिन आगे के वीडियो में, यह pod को understanding कराना बहुत important था मेरे लिए, आप लोगों को, क्योंकि अगर pod की definitions clear नहीं है, तो आगे बढ़ने से कोई फायजा नहीं, तो उमीद करता हूं दोस्तों, यह आपको समझ में आ गया होगा, इसी तरीके से हम लोग इस वीडियो को करते ही, यहीं पर stop, और अगले वीडियो में मिले करेंगे, kubernetes cluster में, namespace की importance, बहुत ही important है, अगले वीडियो में हम लोग इसको discuss करेंगे, इस वीडियो में में discuss नहीं कर रहा हूं, क्योंकि काफी लंबा वीडियो हो जाए गई है, तो next वीडियो में मिलते हैं हम लोग namespace के concept के साथ, तब तक लिए दोस्तों, बाबाए